दोस्तो ये है आमिर खान की most controversial film लाल सिंग चड़ा इस मूवी में वैसे तो बहुत सारी नई चीजे दिखाने की कोशिश की है लेकिन दरसल ये मूवी हॉलिवुड की एक forest gump नामक मूवी की रीमेक है इस में आमिर खान के अलावा करीना कपूर, मोना सिंग और नागचेतनिया जैसे सितारे भी नजर आएंगे आमिर खान की लाल सिंग चड़ा मूवी 1994 में रिलीज हुई forest gump मूवी की हिंदी रीमेक है इस मूवी का हिंदी अड़ेप्टेशन अतुल कुलकर्णी ने किया है अब ये देख लेते हैं कि लाल सिंग चड़ा मूवी बिहाइंड अ सीन कैसे बनाई गई थी इस मूवी को लेकर ऐसा कहा जा रहा है कि मूवी के हिंदी राइट्स लेने में करीब 15 सालों का वक्त लग गया अब दोस्तों अगर मूवी की शूटिंग की बात की जाए तो मूवी को 100 अलग अलग जगों पर शूट किया गया है मूवी को बनाने में करीब 200 दिन का समय लग गया क्योंकि हॉलिवुड की फोरेश्ट गम मूवी अगर आप देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि एक्टर इस मूवी के अंदर एक पोरे देश में लंबी दौड लगाता है इसलिए इस मूवी को अलग-अलग जगों पर शूट करना पड़ा अगर लाल सिंग चड़ा मूवी की मेकिंग की बात की जाए तो मूवी की शुरुवात 2020 अक्टोबर से शुरू कर दी गई थी मूवी की शुरुवात आमिर खान की मा ने की थी मूवी को बनाने की शुरुवात सबसे पहले एक नवंबर को अमरित सर से की गई थी और 21 दिनों में पहली शूटिंग को खतम कर लिया गया और दोस्तो 2020 में ही आमिर खान का ये फोटो इंटरनेट पर लिख हो गया था जिसमें की आमिर खान और करिना कपूर एक साथ दिख रहे थे कई सारे लोग अब लाल सिंग चड़ा मूवी का बॉयकॉट कर रहे हैं क्योंकि आमिर खान ने कई बार हिंदू देवी देवताओ का मजाग बनाया है क्या आप इस मूवी को सपोर्ट कर रहे हैं या फिर आप इसे बॉयकॉट करेंगे यह हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताईएगा 28 नवंबर को चंडिगड में करिना कपूर और आमिर खान का एक रोमेंटिक गाना रिकॉर्ड किया गया जो की मैं की करा नाम का गाना है अब दोस्तों लाल सिंग चड़ा मूवी के दूसरे सेट की शूटिंग 5 डिसंबर 2020 को कोलकता में शुरू किया गया यहाँ पर दोडने का सीन शूट करने के बाद अगला सीन केरला में शूट किया गया जहाँ पर आमिर खान बीच के पास में भाग रहे होते हैं और यहाँ पर इनकी दाड़ी और बाल भी काफी जादा बड़े होए दिखाए देते हैं इसके बाद में आमिर खान के दौडने का सीन जैसलमेर, गोवा और हिमाचल पदेश में भी शूट किया गया क्योंकि इस मूवी में वो पूरे इंडिया में अलग-अलग जगे दौरते हुए दिखाये जाते हैं अब दोस्तों 6 मार्च को शूटिंग के अगले शेडियूल को लदाक में शूट किया जाना था लेकिन उसी समय पर भारत और चीन के जड़प होने की वज़े से उस शूटिंग को टर्की में शिफ्ट कर दिया गया जहां पर आगी की लड़ाई को शूट किया गया इसके बाद में बचा हुआ सीन दिली में शूट हुआ जहां पर भारी लोगों की भीड के बीच में इस मूवी का एक पार्ट शूट किया गया लाल सिंग चड़ा मूवी का रनिंग सीन इस मूवी का सबसे मेन सीन है हॉलिवुड की फॉरेस्ट गंप मूवी से पूरी तरह कॉपी किये हुए लाल सिंग चड़ा में ज़्यादा तर ऐसे ही दोडने का दिखाय जाता है तरकी में लड़ाई के एक सीन के दोरान आमिर खान को पसलियों में चोट लग गई थी और हॉस्पिटल दूर होने की विज़े से इने पेन किलर दे कर यहीं पर शूटिंग को फिर से कंटिन्यू किया गया मूवी में कुछ जगे पर स्पोर्ट्स भी खेले गए थे जिनकी शूटिंग नौईडा के स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स में ली गई थी लड़ाख में महौल शान्त होने के बाद में मूवी का एक्शन सीक्वल लड़ाख के कुछ इलाकों में शूट किया गया लड़ाख के बाद इसकी आगे की शूटिंग स्षीनगर में की गई जहाँ पर लाल सिंग चड़ा के बचपन के सीन को दिखाया गया था इसके लिए दिली पबलिक स्कूल और डल जील के पास में बचपन के सीन को शूट किया गया मूवी में कई जगह ओपर आमिर खाना और नागा चेतन्या की मस्ती भरी चीजे सेट पर देखने को मिलती है और दोस्तों आखिर में बस इतना ही पूशना चाहूंगा कि आप इस मूवी को बॉयकॉट करेंगे या फिर नहीं ये बात हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा तो ये थी मेकिंग आफ लाल सिंग चड़ा मूवी ऐसे ही और बिहाइंड दे सीन मूवीज को देखने के लिए हमारे चैनल रैपिड इन्फो को सब्सक्राइब कर लेजिए